हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो शॉर्ट वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे अपनी exercise 5.1 का क्वेश्चन नंबर वन। तो इसमें आपका फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following statements are true and which are false, give reason for your answer. तो आपको इन स्टेटमेंट्स को पढ़ना है और बताना है कि ये ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है। तो हम आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन जो हमारा है उसमें बोल रहा है only one line can pass through a single point. तो लेट्स से आपके पास एक सिंगल पॉइंट है, तो आपको स्टेटमेंट दिया कि क्या इससे सिर्फ एक लाइन पास हो सकती है? नहीं, ये तो ट्रू नहीं है ना, इससे बहुत सारी लाइंस पास हो सकती है। देखो इससे ये लाइन भी पास हो सकती है, इससे ये लाइन भी पास हो सकती है, इससे ये लाइन भी पास हो सकती है, ये भी, कुल मिला के इससे कितनी लाइन पास हो सकती है, इससे infinite numbers of line pass हो सकती है, ठीक है। तो इसलिए स्टेटमेंट क्या हो गया, फर्स्ट वाला क्या हो गया, फॉल्स हो गया, ठीक है। तो आपका जो फर्स्ट वाला है वो क्या हो गया, फॉल्स। क्यों? क्योंकि एक सिंगल पॉइंट से infinite number of lines pass हो सकती है, ठीक है ना। फिर हम पढ़ते हैं दूसरा वाला। दूसरे वाले में क्या बोला है जरा देखना। दूसरे वाले में हमसे बोला है there are an infinite numbers of line which pass through two distinct points. तो इस बार क्या बोला है, आपके पास टू डिस्टिंक्ट पॉइंट है, ठीक है। डिस्टिंक्ट मीन्स डिफरेंट, एक दूसरे के ऊपर कोइंसाइड नहीं करनी चाहिए। जैसे अगर एक के ऊपर एक बना दोगे तो फिर वो डिस्टिंक्ट नहीं कहलाएगा। अगर दोनों पॉइंट्स अलग अलग हैं तो, तो आप क्या बोलोगे, डिस्टिंक्ट पॉइंट्स। क्या इनसे बहुत सारी लाइन्स पास हो सकती है? नहीं, इनसे सिर्फ एक यूनिक लाइन पास हो सकती है। अगर आप देखो तो इससे सिर्फ एक लाइन पास होगी जो कि ये लाइन है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसका भी, ये स्टेटमेंट्स भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि इससे सिर्फ एक यूनिक लाइन पास होती है और इसने बोला क्या है कि infinite numbers of line pass हो सकती है, वैसा नहीं होता, तो इसलिए दूसरा वाला भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। फिर थर्ड वाले में हमसे क्या बोला है, a terminated line can be produced indefinitely on both sides. ये भी ठीक है, आपको पता होगा कोई भी लाइन अगर है तो उसको आप कितना भी बढ़ा सकते हैं दोनों साइड, ठीक है ना। जैसे आपके, आपके पास एक लाइन है, लेट्स से ये हमारी एक लाइन हो गई, तो इसको आप कितना भी एक्सटेंड कर सकते हो, ठीक है। अगर आप इधर साइड को भी बहुत सारे, इसको जितना मर्जी उतना एक्सटेंड कर सकते हो और लेफ्ट इधर साइड को भी, ठीक है ना। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, ये स्टेटमेंट ट्रू हो गया, ठीक है। थर्ड वाला स्टेटमेंट क्या हो गया, ट्रू। इसके बाद फोर्थ वाले में बोला है if two circles are equal then their radii are equal. अच्छा, तो इसमें बोला है कि अगर दो सर्किल इक्वल है तो मैं एक दो सर्किल बना देता हूँ इक्वल, ठीक है। जैसा कि आप देख सकते हैं दोनों सर्किल क्या है, इक्वल है। अब इसके बारे में क्या बोला है, अगर दो सर्किल इक्वल है तो उनकी रेडियाई भी क्या होगी, इक्वल। तो ऑब्वियस सी बात है ये इक्वल होनी है। देखो जैसे इसका कोई सेंटर होगा और इसका भी एक सेंटर होगा, अगर सेंटर से इसके पेरीमीटर पे कोई भी पॉइंट को आप मैच करोगे तो ऑब्वियसली दोनों सर्किल इक्वल है तो ये लेंथ भी क्या होगी, इक्वल होगी ना। तो इसका मतलब है अगर सर्किल इक्वल होगी तो उनकी रेडियस भी क्या होगी, इक्वल होगी, ठीक है। फिर लास्ट इसके बाद बचा है फिफ्थ वाला। फिफ्थ वाले में बोल रहे हैं, फिफ्थ वाले को डिस्कस करने के लिए थोड़ा जगह चाहिए तो इसको मैं हटा देता हूँ।
फिफ्थ वाले में बोल रहा है इन फिगर 5.9 ये आपको फिगर दिया हुआ है A B equals to P Q and P Q equals to X Y then A B equals to X Y तो क्या ये ट्रू होगा या फॉल्स होगा? अच्छा इसको एग्जाम्पल से कर लेते हैं। देखो यहाँ पर मैं मान लेता हूँ कि A B equals to two centimetre कुछ भी अज्यूम कर सकते हो आप, आपकी मर्जी, मैंने टू सेंटीमीटर मान लिया। अब देखो उसने बोला A B equals to P Q अगर ए बी मैंने दो सेंटीमीटर माना तो पी क्यू भी मेरा कितना हो जाएगा? दो सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है ना। अब उसके बाद बोला है उसने P Q equals to X Y P Q किसके इक्वल बोला है? पी क्यू को उसने बोला है एक्स वाई के इक्वल। अब मेरा अगर पी क्यू दो सेंटीमीटर था तो एक्स वाई भी कितना हो जाएगा? दो सेंटीमीटर। तो उसने बोला है कि ए बी भी एक्स वाई के बराबर हो जाएगा। हाँ हो रहा है ना, देखो एक्स वाई भी दो सेंटीमीटर है और ए बी भी दो सेंटीमीटर है। दैट मीन्स आपका फिफ्थ वाला क्या हो गया स्टेटमेंट ट्रू हो गया, ठीक है। तो इतना ही था इस क्वेश्चन में। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Thank you very much.